कहा गया है कि कभी आपका तो कभी हमारा यार है, असली बेवफा तो नीतीश कुमार है। क्या आप मनीष कश्यप के बारे में जानते हैं, जिन्होंने कहा था जेल से आने के बाद से कि मैं जेल जेल जाने से पहले बोले थे कि मैं अगर जेल से छूटा तो 180 दिन के अंदर इस सरकार को गिरा दूँगा। कि सभी पार्टियाँ मिलकर के केवल एक भाजपा को हराने की कोशिश कर रही
जी हाँ यह तो सभी पार्टियाँ मिलकर भाजपा को हराने की नहीं कोशिश कर, भाजपा की नीतियों को हराने की कोशिश कर रही है।
हैं। नमस्कार, पूर्वांचल परिवेश में आपका स्वागत है। आज बिहार के सीएम खुद सीएम पद से इस्तीफा इसलिए देंगे कि वे फिर सीएम बन सकें, यानी नीतीश कुमार फिर नौवीं बार सीएम पद की शपथ लेंगे। और हेराफेरी के मामले में उनके लिए कहा जा रहा है कि वे पलटू चाचा के नाम से मशहूर हैं। ये इससे पहले उनकी 45 सीटें थीं और उनको मुख्यमंत्री बनाया गया था। सोचिए कि एक युवा उन्यासी सीटें लेकर के और खुद उप मुख्यमंत्री बना हुआ है, उनको मुख्यमंत्री बनाया हुआ है। उसके बाद से एक ऐसा भी समय आता है जब लगभग लगभग छः महीने तक सरकार नहीं चलती है, उसके बाद से फिर पलटी मार देते हैं और संभावना क्या संशय सब छोड़ दीजिए, क्लियर कट आप कह सकते हैं कि फिर एनडीए के। और मेरे साथ बिहार के एक समाज सेवी हैं जो अपनी बात को रखते रहते हैं। और सीएम नीतीश कुमार पर उनकी क्या विचार है, तेजस्वी यादव पर उनका क्या विचार है, और एनडीए जो गठबंधन करने जा रहा है, जो भाजपा का गठबंधन जिसमें मुकेश सहनी भी शामिल थे, उन सभी बिंदुओं पर इनकी क्या राय है? क्या नाम होगा चाचा?
रमाशंकर यादव।
ये जो नीतीश कुमार फिर नौवीं बार मुख्यमंत्री पद का शपथ लेने जा रहे हैं,
जी हाँ।
बिहार में इससे विकास का क्या लेना देना?
इन विकास से तो इनको कोई मतलब नहीं है। इनका काम है मुख्यमंत्री पद को संभालना, चाहे किसी परिस्थिति में हो मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं, चाहे किसी दल के साथ गठबंधन ये करना चाहते हैं, केवल मुख्यमंत्री के लिए। इनका पद जो है खतरे में ना पड़े, इसलिए हमेशा दल बदल करते रहते हैं।
अच्छा, इस बार अगर दल बदले हैं तो ऐसा भी तो हो सकता है कि भाजपा वाले इनको इस, इस बार खत्म ही कर दें।
इस बार जो है हो सकता है कि भाजपा इनको कड़ी झटका दे और संभव है कि यह बात सत्य हो, इसलिए कि भाजपा भी परख चुकी है कि इनका रवैया क्या है, इसलिए इनसे सभी लोग वाकिफ है।
कहा गया है कि कभी आपका तो कभी हमारा यार है, असली बेवफा तो नीतीश कुमार है। क्या आप मनीष कश्यप के बारे में जानते हैं, जिन्होंने कहा था जेल से आने के बाद से कि मैं जेल जेल जाने से पहले बोले थे कि मैं अगर जेल से छूटा तो 180 दिन के अंदर इस सरकार को गिरा दूँगा।
जी हाँ, यह सत्य बात है कि इन्होंने कहा था।
क्या मतलब मनीष कश्यप का इसमें हाथ दिखता है आपको?
हो सकता है, संभव है कि मनीष कुमार का क्लियर हाथ हो। हाँ।
लेकिन ऐसा तो मुझे तो नहीं लगता, लेकिन जितने बुद्धिजीवी वर्ग हैं वे तो कह रहे हैं कि राजनीति में इमोशन नहीं चलता है, एकदम बुद्धिमानी से राजनीति को घुमाया जाता है। तब ये दल बदलू कहाँ से?
नहीं। नहीं, दल बदलू राजनीति में घुमाया नहीं जाता। राजनीति जो है, जो पहले राजनीति थी, आज की राजनीति गंदी हो चुकी है। आज राजनीति में ऐसी कभी नहीं होती थी कि किसी की सरकार गिराने के लिए सारी प्रक्रिया अपना लिया जाए, सारे विधायकों को खरीद लिया जाए, सारा हथकंडे अपना लिया जाए, सारा डर भय दिया जाए उनको। लेकिन यह पहली बात नहीं थी। आज संभव है सर हर राजनीति में कि कुछ भी हो सकता है।
जब विधायक बिकेंगे तो खरीदने वाले तो खरीदेंगे ही ना।
विधायक को लालच दिया जाएगा, जब नहीं बिकते हैं तो इस तरह से उन डर भी दिया जाएगा कि भाई तुम्हारे ऊपर ईडी का का सीबीआई का जांच बैठा दिया जाएगा। ये भी संभव है।
अब देखिए नीतीश कुमार से ईडी और सीबीआई की बात नहीं है, मतलब मेरा जो अनुमान लगता है वे आग, आगामी जो चुनाव होने वाला है उसको देखते हुए दल बदल रहा है।
हाँ, यह बात सत्य है कि आगामी आगामी चुनाव को देखते हुए दल बदल रहे हैं और हर पार्टियों की छवि जो है इस तरह धूमिल हो चुकी है, निष्क्रिय हो चुके हैं लोग कि आपसी तालमेल भी इन लोगों में नहीं बैठ रहा है। यह तालमेल बैठाने का कोशिश किए, लेकिन इनमें कुछ कमियां लगी और यह संभव नहीं हो सका इनका तालमेल बैठाना।
अच्छा, आपको लगता है कि सभी पार्टियां मिलकर के केवल एक भाजपा को हराने की कोशिश कर रही हैं?
जी हाँ, यह तो सभी पार्टियां मिलकर भाजपा को हराने की नहीं कोशिश कर, भाजपा की नीतियों को हराने की कोशिश कर रही है। अब आप कैसे बता सकते हैं कि नीतीश कुमार की नीतियों के कारण से बहाली हो रही है? हमारे समझ से यह आ रहा है कि तेजस्वी के कारण से बहाली हो रही है या इसी कारण से दोनों में मतभेद है।
तो यही कारण भी हो सकता है कि सी, सीएम नीतीश कुमार हो और पीछे से हैंडल कर रहे होंगे तेजस्वी यादव।
जी हाँ, यह सत्य बात है कि तेजस्वी यादव हैंडलिंग कर रहे हैं।
तो कहीं नीतीश कुमार को ये सही नहीं लगता होगा।
हाँ, ऐसा सही नहीं लगता है, ऐसा सही नहीं लगता है कि नीतीश तेजस्वी के कारण, सब लोग जानते हैं तेजस्वी के कारण से हो रहा है। जैसे कुछ नीतियां ऐसी भी है कि जैसे नीतीश कुमार ने शराबबंदी बिहार में लागू किया, यह अच्छी नीति थी, सबसे लेकिन शराबबंदी लागू करने के बाद भी चोरी छिपे लोग पीना शुरू कर दिए हैं और इसमें कुछ असामाजिक तत्व भी हैं जो इसमें ब्लैकमेलिंग भी कर रहे हैं समाज का, उत्तर प्रदेश और अन्य प्रदेशों लाकर बिहार में बेच रहे हैं और इसमें सबसे अहम भूमिका पुलिस की ही है।
लेकिन शराबबंदी लागू किया है लेकिन वो सफल नहीं है।
पुलिस
अच्छा, अंतिम अंतिम में नीतीश कुमार मुख्यमंत्री पद की आज शपथ लेंगे और उनके लिए कोई शुभकामना देंगे या कोई नसीहत देंगे?
देखिए, आज नीतीश कुमार एक समय में राष्ट्रीय स्तर पर नेता बनकर उभरे थे और ये संभावना व्यक्त की जा रही थी नीतीश कुमार अगला प्रधानमंत्री बनने वाले हैं, लेकिन इन्होंने अपने पलटू नीति के कारण से अपनी छवि धूमिल कर दी। आज जनता में इनकी छवि पलटू चाचा के नाम से बनी हुई है और ये किसी के विश्वसनीय नहीं रह गए हैं। आज आज भाजपा जो है इनको मिला करके सरकार बनाने जा रही है एनडीए, इनमें भी इनका विश्वास नहीं है कि ये हमारे साथ रहें ही। ऐसा ऐसा कई बार इन्होंने किया है, जिससे इनकी विश्वसनीयता जो है ख़त्म हुई है।
मतलब कहने का तात्पर्य है कि कोई नीतीश कुमार का कोई ठिकाना नहीं है कि कब किधर से किधर पलट जाए। कहा गया है कि राजनीति खेल नहीं है बच्चों का, तेल निकल जाता है अच्छे अच्छों का। राजनीति देखते रहिए कि बिहार का जो सियासी जंग है, एक युवा चेहरे की तरफ से कैसे मुड़ता हुआ एनडीए की तरफ जा रहा है। आज एक तरफ राजनीति झुकता हुआ दिख रहा है, शायद 2024 का चुनाव है, इसके शायद यही कारण है कि नीतीश कुमार एक पाले की तरफ झुक गए हैं। जो काले पहले नीतीश कुमार कह रहे थे, मैं आपको सुनाऊंगा वीडियो क्लिप, कि जो वही नीतीश कुमार है जो पहले कह रहे थे कि मर जाएंगे मिट जाएंगे लेकिन भाजपा की ओर नहीं जाएंगे। आज नीतीश कुमार खुद अपने बयान से पलट गए। खैर ठीक बात है, राज तिलक की उनकी तैयारी हो रही है और भाजपा में भी कुछ लोग थे जो कहते थे कि उनके लिए दरवाजे हमेशा हमेशा के लिए बंद हो चुके हैं, अब वे चाह कर भी आना चाहें तो कभी नहीं आ सकते हैं। ऐसे लोगों का आप स्वागत कैसे करेंगे? खैर राजनीति है, यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, संभव हो सकता है। आप और हम अलग-अलग दल से होकर के उनके खिलाफ और अपने खिलाफ लड़ेंगे, लड़ करके अपना रिश्ता खराब कर लेंगे, लेकिन ये लोग एक साथ खाएंगे, ये अलग-अलग पोस्टर पर रहेंगे, आपको और हमको लड़ाने का प्रयास कर रहे हैं। यही लोकतंत्र की परिभाषा वो लोग दे रहे हैं। नमस्कार, धन्यवाद। आप कहाँ से इस वीडियो को देख रहे हैं, जहाँ से देख रहे हैं, लाइक शेयर कमेंट कीजिए। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।